अरे गाइस गाइस कुछ नहीं कुछ नहीं हुआ है बस 1W4 का सिचुवेशन हो गया है So है मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों एंड़ सबस्क्रेबर लोग कैसे हो तुम लोग आइ हब कि तुम लोग अच्छे होगे और यार आगे भी अच्छे ही रहना आज की इस वीडियो के अंदर अपने लोग बात करने वाल है अपने अपकमिंग इवेंट के बारे में जैसे की गैस सबसे बड़ी अपडेट तो यही रहेगी कि अपना रेमपिज इवेंट 2023 की कन्फरम डेट निकल के आ चुकी है जब से रेमपिज इवो बंडल रिटन में आएगा उसके बारे में पता लगा है ना तो यार सब भी लोग यही बोल रहे है कि बुया बंडल रिटन में कब आएगा बुया बंडल रिटन में आएगा या फिर नहीं इसके बारे में बात करेंगे criminal bundle कब return में आएगा और कौन सा criminal bundle return में आएगा next top up event confirm हो चुका है और next token will event confirm हो चुका है जिसके बारे में आच की वीडियो में बात करने वाले है कुल मिला के गाई से आच की इस वीडियो के अंदर अप लोगों बहुत सारे new event के बारे में बात करेंगे तो वीडियो को पूरा end तक देखना सबसे पहले में तुम्हें update के बाद होने वाले ऐसे changes के बारे में बताता हूँ जो यार top secret changes है current update के अंदर हम लोग glue wall के उपर चड़ के jump नहीं कर सकते क्योंकि jump का बटन दबाते है न तो भाई error आ जाता है ये changes गरेन ने पिछले update में ही किया था लेकिन यार वापस से अपना पूराना changes यानि अब आप लोग glue wall के उपर चड़ के jump कर सकते हो गरेन भी अजीब है वापस गलती करता है और वापस गलती को वही सुधरता है दूसरा secret changes हुआ है अपने clash code के अंदर जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो update के बाद clash code के अंदर ये वाला feature का आप लोग use करके देख सकते हो कि आपके teammate के पास कितनी gun है कौन सी gun है वो भी देख सकते हो है ना तो यार ये वाला feature तो मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगा बात करें अगर तीसरे changes की तो create opening के time में एक select more नाम का button add कर दिया है current update में हम लोग एक ही create को एक ही time पे open कर सकते हैं और जब हमारे पास बहुत ही ज़्यादा क्रेट हो तो यार एक एक open करने में time तो बहुत ही ज़्यादा लगेगा ना लेकिन यार अपडेट के बहाद select more नाम का button add कर दिया जाएगा यानि भाय आप लोग एक से पी ज़्यादा create को select कर सकते हो आपको जितने create को open करना है उतने create को select कर दो फिर उसको open कर लो वो साथ में ठीक सब भी एक साथ में open हो जाएगे आई होप के यह वाले मज़ेदार changes आपको अच्छे लगे होगे तो बात करते हैं अपने next update की next token will event confirm हो चुका है जिसका आप लोग officially banner देख सकती हो यह token will start होगा आने वाले 31 जुलाएगो सच कहूना तो गरना एकदम बेवडा है अप लोग यार green angelic का wait कर रहे है bunny bundle का wait कर रहे है लेकिन वो नहीं देगा इसको यार den show की यह वाले bundle देने है खेर आप लोग token will के reward को देख सकते हो एक मस्तसा male का bundle रहेगा साथ में एक female का यह वाला bundle रहेगा फिर एक blade की skin रहेगी जो मेरे ख्याल से गरना के मालिक चाउनली के पीछे घुसाना चाहिए मैं सची बता रहा हूँ यह वाली नेड की skin गरना के मालिक चाउनली के टकले पर फोड़े गया तो भाई एकदम खतरनाख लगेगी बाकि हमें यहाँ पे कुछ gun skin देखने को मिलेगी एंड यह वाला token will 31 जुलाई को आ जाएगा आई होप कि यह गरना के मालिक का पिछवारा फूर देने वाले जानकारी आपको बहुत ज्यादा अच्छी लगी होगी तो बात करते हैं अपने नेक्स्ट टोप इवेंट की नेक्स्ट टोप इवेंट ओफिशली कन्फरम हो चुका है जिसका आप लोग बेनर दे नेक्स्ट वाला इमोर्ट फ्री में मिलने वाला है यार यह अपने ट्रेप इवेंट का है और भाई घर ना ओगस्ट मन्थ में दे रहा है यार इसका कुछ नहीं हो सकता बिल्कुल निपसंदाया आथ थू आय होक कि यह हाथ थू करने वाले जानकारी आपको बहुत अपडेट की और हमारे नेक्स्ट ओगस्ट मन्थ बुया पास का नाम होगा सेंथश्टी का स्ट्राइकर जिसका आप लोग ओफिशली बेनर देख सते हो बुया पास के अंदर अपना सोन्या कैरेक्टर मिलेगा एक जूला जूलने वाला इमोट मिलेगा और फामस की गन स्क पाऊगे टोटल यार बुया पास बहुती जादा बेकार रहेगा लेकिन सोन्या कैरेक्टर फ्री में मिल रहा है और जूला जूलने वाला इमोट फ्री में मिल रहा है तो आप लोग निकाल सकते हो अपग्रेड कर सकते हो वक्त आ चुका है अपनी फ्री फार की एक गजब स मेम देखने का चला वह देख अपने क्या करता माई फ्रेंड नूब समझ कर गया था प्रो निकला अरे यार इसके साथ तो बहुत ही जदा गलत हुआ आपका भी कोई ऐसा फ्रेंड है जिसके साथ ऐसा गलत होता रहता है अगर आप लोग यहां तक वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को एका लाइक कर दो और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को पी सब्सक्रेब कर देना ताकि आप लोग हमारी फेमेली का हिस्सा बन जाओ और हम सभी लोग मिलकर सारी अपडेट को कवर करें और मजे करें तो यार अपना फ्री रिवर्ड का भंडारा कब होगा वो पता चल चुका है क्योंकि अपना रेमपेच का इवेंट ठीक अपडेट के बाद 11 अगस्त को अपने इंडेन सर्वर, बेडी सर्वर, एंड सिंगापर सर्वर के अंदर स्टार्ट हो जाएगा बाके के सरवर में ठीक एक दिन पहले यानि 10 अगस्ट को स्टार्ट होगा और कल मुझे बहुत ही सारे लोग बोल रहे थी कि यार रेमपेज के पीछे फाइनल लिखा हुआ है और फाइनल लिखा हुआ है यानि ये अपना रेमपेज का लाश्ट इवेंट होगा इसके बाद कोई भी रेमपेज का इवेंट नहीं आएगा तो यार फिर मैंने सोचा कि हाँ यार बात तो सही है अच्छा लेकिन ये टेंशन मत लो ठीक है अभी कन्फरम नहीं हुआ है देखते हैं कि वाई आगे क्या होता है आये होप की ये वाले जानकारी आपको बहुत ज़ादा अच्छी लगी होगी तो बात करते हैं अपने क्रिमिनल बंडल रिटन के बारे में क्रिमिनल बंडल में से अपना ब्लू क्रिमिनल बंडल सिक्स्ट एनिवर्सरी के अंदर रिटन में आने वाला था लेकिन जैसा कि आप सबको पता है कि गरेना ने 6th anniversary में चावली ने यार गडबड गोटाला उसका टकला में ने फोड डाला ऐसा कर दिया बहुती हाई चांस निकल के आ रहा है था कि यार 6th anniversary में criminal bundle जरूर रिटन में आएगा लेकिन 6th anniversary का भाई सत्या नाश कर दिया तो जर अब आपको August month यानि next month का wait करना पड़ेगा लेकिन वहाँ पे भी confirm नहीं है अब एक ही confirm है कि दिवाली event के उपर आपको कोई ना कोई एक criminal bundle जरूर से रिटन में देखने को मिलेगा इससे पहले कोई update निकल के आती है तो तुम्हारा भाई बैठा ही है तुम्हें देगा मैं बाहर के server को चेक कर रहा था ना तो मुझे अपने एक server के अंदर रोक एफफ का bundle नजर आया जो आया है token wheel में अपने इंडिल सर्वर के अंदर भी रोक एफफ बहुत ज़्यादा famous है तो जार बस आने वाले कुछ टैम के अंदर अपना जो रोक एफफ का bundle है न वो भी तुम्हें अपने इंडिल सर्वर में बहुत जल्द दिखने को मिलने वाला है जब अपने इंडिल सर्वर में कोई अच्छा खासा इवेंट नहीं बचेगा न तब लूटने के लिए गरना ये token will दे देगा ठीक है तो अभी आपको वेट करना पड़ेगा आई होब की ये वाली जानकारी आपको अच्छे लगी होगी तो बात करते हैं अपने बुया डे बंडल रिटन के बारे में जब से हमारे रेमपेच इवेंट में कन्फर्म हुआ है कि रेमपेच इवो बंडल रिटन में आएगा तब से यार बहुत सारे सब्सक्राइबर बुया बंडल के बारे में पूछ रहे हैं तो देखो गई अगर रेमपेचर event में RAMपेच इवो बंडल रिटन में आता है तो भाई ये बूआख़डे event के उपर बूआख़डे बंडल तुम्हें रिटन में देखने को नहीं मिल सकता क्योंकि हम सबको पता है कि यारे एक के उपर एक यवो बंडल गरना कभी भी रिटन में नहीं देगा लेकिन हाँ इसका मतलब ये बिलकुल भी नहीं है कि बुया बंडल रिटन में नहीं आएगा गरना ने रेर से पी जदा रेर चीजों को रिटन में दिया है तो भाई बुया बंडल क्या है ना वो पी तुम्हें रिटन में जरूर देगा बट हाल फिल हाल का अपडेट ये है कि रेमपेच इवेंट में रेमपेच इवो बंडल रिटन में आएगा बुयाडे इवेंट पर बुयाडे बंडल रिटन में आने का बहुती कम चांस है लेकिन अगर तुम्हें कोई बोलता है कि इस डेट को आएगा उस डेट को आएगा तो भाई भूल जाओ कोई भी डेट निकल के नहीं आई है यूँ कहें तो कोई भी ओफिशली अपडेट नहीं है बाकि आप लोगो थोड़ा सा वेट कर सकते हो कोई अपडेट मुझे मिलती है तो आपको जुरूर पता चल जाएगी लेकिन अपडेट के बाद इंक पेंटिंग हाइपर बुक आने वाली है अगर तुम्हें इसके बारे में जानना है तो लेफ्ट वाली वीडियो के उपर क्लिक करो इवो बॉनन्जा इवेंट आएगा जिसके अंदरी इवो गनर रिटन आएगी अगर तुम्हें इसके बारे में जानना है तो राइट वाली वीडियो के उपर क्लिक करो